नमस्कार, मैं हूं कपिल और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। अगर राजस्थान की सियासत की बात करी जाए तो पायलट ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक सिरदर्द है जो CmGehlot को आने वाले चुनाव में या तो हरा सकता है या फिर मुख्यमंत्री बनने से रोक सकता है। दरअसल राजस्थान में विधानसभा चुनाव से पहले चुनावी सरगर्मियां जो है वो लगातार तेज होती जा रही हैं। नेताओं के अलग-अलग सियासी सुर भी सामने आने लगे हैं। इस बीच राजस्थान सरकार में मंत्री vishvendra singh के बेटे anirudh singh जो है वो काफ़ी सुर्खियों में हैं। anirudh singh की पिछले कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर बीजेपी के साथ काफ़ी नज़दीकियां देखी जा रही हैं। दरअसल पिछले दिनों अनिरुद्ध ने Twitter पर तीन राज्यों के चुनावी नतीजों के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तारीफ कर दी। वहीं आज उन्होंने राजसमंद से बीजेपी सांसद दिया कुमारी के अलावा, अ, उनके जो ट्वीट थे उनको रीट्वीट किया। इसके अलावा अनिरुद्ध ने बीजेपी आईटी सेल के चीफ अमित मालवीय के भी राजीव गांधी की पेंटिंग को लेकर किए गए जो ट्वीट थे उनको रीट्वीट कर दिया। तो साफ तौर पर अब ये इशारा है कि गहलोत के तमाम विधायक, मंत्री उन्हीं के खिलाफ जो है वो जाते हुए नजर आ सकते हैं। तीन मार्च को अनिरुद्ध ने पीएम मोदी का ग्राफिक शेयर करते हुए ट्वीट किया, मैंने पूर्वोत्तर में यात्रा की और देखा है कि कैसे उनकी अर्थव्यवस्थाओं का पहले अंग्रेजों ने, फिर कॉलोनियल इटालियंस ने, यानी साफ तौर पर इशारा जो है वो गांधी परिवार की ओर था, उन्होंने इस शोषण का अंत किया है। अंत में वे सुरक्षित और प्रगतिशील महसूस कर रहे हैं। जय श्री राम। ये जो ट्वीट है वो तीन मार्च का है, जो बताने के लिए काफ़ी है कि अब राम नाम की राजनीति जो है वो आने वाले वक्त में होने वाली है और गहलोत के लिए बड़ी मुश्किलें होती हुई, अ, जो है वो खड़ी हुई नजर आएंगी। इतना ही नहीं, अनिरुद्ध ने पिछले दिनों पूर्व कांग्रेसी, अ, अध्यक्ष राहुल गांधी को झक्की कहकर सियासी हलचलें तेज कर दी थी। तब से ही इन कयासों को हवा जो है वो लग चुकी है कि vishvendra singh के बेटे anirudh singh बीजेपी में जल्दी शामिल हो सकते हैं। हालांकि अभी तक ये सिर्फ कयास ही हैं, लेकिन उनकी तरफ से बीजेपी में शामिल होने को लेकर भले ही कोई बयान सामने ना आया हो, लेकिन पीएम मोदी की यूं तारीफ करना ये बताता है कि सियासी हलचल बहुत तेज होने वाली है और बड़ा झटका जो है वो गहलोत को लग सकता है। तो इस, इस, अ, पूरी घटनाक्रम को देख के क्या पायलट खुश होंगे, क्या पायलट भी जो है वो बीजेपी का दामन थाम लेंगे, ये बड़ा सवाल है। और इन्हीं तमाम सवालों के साथ छोड़े जा रहे हैं। अपनी राय प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा। नमस्कार।